अगर आप YouTube के लिए वीडियोस बनाते हैं तो ये माइक आपके पास होना ही चाहिए। ये एक बेस्ट YouTube mic है। आपके YouTube videos, आपके ब्लॉग्स में एक प्रोफेशनल क्वालिटी आ जाएगा। Hello everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम है भार्गव और आप देख रहे हैं Bhargab vlogs and reviews, जिसमें आपको ऑनेस्ट रिव्यूज़ देखने को मिलते हैं। तो आज मैं unboxing and review करने वाला हूं एक प्रोफेशनल लेवलियर कॉलर माइक का, जो ये रहा। ये एक बहुत ही अच्छा प्रोफेशनल कॉलर माइक है और कंपनी का नाम है Ahuja रेडियोज़। ये एक मेड इन इंडिया कंपनी है और इस कंपनी के बारे में ज़्यादा बोलने का ज़रूरत नहीं है। ये एक बहुत ही पुराना कंपनी है, 80 साल पुराना कंपनी है, बहुत ही अच्छा है। तो आज मैं इस माइक का unboxing and review करने वाला हूं और इस वीडियो में मैं इसका डिटेल रिव्यू करने वाला हूं और इसका वॉइस सैंपल आपको सुनाने वाला हूं। तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपको आपके वीडियोस में प्रोफेशनल वॉइस क्वालिटी चाहिए तो आपको ये वाला माइक यूज़ करना चाहिए। जो कैमरा का इंटरनल माइक होता है उससे इतना प्रोफेशनल वॉइस रिकॉर्ड नहीं होता है। आप चाहे मोबाइल फ़ोन से रिकॉर्ड करें या फिर DSLR में, इंटरनल माइक से अच्छा होता है ऐसा वाला external mic. तो बाज़ार में बहुत सारे आपको external mic मिल जाएंगे, लेकिन ये वाला अच्छा है। बोया भी एक अच्छा माइक है, लेकिन बोया में आपको बैटरी डालना पड़ता है DSLR में यूज़ करने के लिए, लेकिन इसमें कोई बैटरी का ज़रूरत नहीं है। तो आपको डर नहीं है कि बीच में बैटरी ख़त्म हो जाएगा और आपका वॉइस रिकॉर्ड नहीं होगा, ये सब सोचने का ज़रूरत नहीं है। आप बेफिक्र होकर इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं इसका unboxing.
तो ये देखिए इसका बॉक्स। इस माइक का मॉडल नेम है MTP-20 lavalier microphone और ये एक यूनिडायरेक्शनल माइक्रोफोन है। तो पीछे देखते हैं, पीछे भी कंपनी का नाम है और यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशंस है। नीचे यहाँ पे इसका दाम लिखा हुआ है 875, लेकिन फिलहाल अमेजन पे 819 रुपीज़ में सेल हो रहा है। और यहाँ पे लिखा है मैन्युफैक्चर्ड बाय Ahuja radios, जो दिल्ली में है। और यहाँ पे उनका कस्टमर केयर नंबर और कस्टमर केयर ईमेल एड्रेस है। और साइड में देखते हैं, साइड में यहाँ पे लिखा है compatible with smartphone, computer, camera and ideal for conferencing interview. साथ ही ब्लॉगिंग के लिए भी काम आता है, यूट्यूब के लिए भी काम आता है। और दूसरे साइड में देखते हैं यहाँ पे क्या मिलता है। साथ में एक नेक बैंड मिलता है, अंदर पे है, और कॉलर क्लिप है, टाई क्लिप है। तो चलिए करते हैं इसका unboxing. तो सबसे पहले मुझे मिला, इसके अंदर एक पाउच मिला है। तो देखते हैं पाउच के अंदर क्या है। तो पाउच के अंदर दो पॉलीथीन मिला है। तो छोटा वाला देखता हूँ इसके अंदर क्या है। तो इसके अंदर देखिए एक विंडशील्ड मिला है जो विंड के नॉइज को कम करने के लिए। और साथ ही ये देखिए, ये है TRRS to TRS adapter. तो देखते हैं दूसरा पॉलीथीन पे क्या है। तो इसमें है एक्चुअल माइक। तो ये देखिए एक्चुअल माइक है ये वाला, और इसका ये जो इनपुट है 3.5 mm का TRRS है। ये स्मार्टफोन पे डायरेक्टली फिट हो जाता है। अगर आपको ये माइक DSLR पे यूज़ करना है तब आपको ये वाला अडाप्टर लगाना पड़ेगा।
ऐसे। तो ये देखिए, ये एक्चुअल माइक है और यहाँ पे ये कॉलर क्लिप है। तो अभी इस माइक को खोलते हैं। इसका जो वायर है काफ़ी लंबा है। तो इस माइक पे ये देखिए, ये है नेक बैंड और इस माइक का जो वायर है यहाँ से शुरू हुआ है, जो काफ़ी लंबा है, 5 मीटर का लंबा वायर है, बहुत ही लंबा है। मतलब आप कैमरा से बहुत दूर से रिकॉर्ड कर सकते हैं और आपका वॉइस बहुत ही क्लियर आएगा। मतलब आप कैमरा से 5 मीटर दूर जा सकते हैं। तो चलिए इसको टेस्ट करते हैं, इसका ऑडियो क्वालिटी कैसा है आपको सुनाता हूँ। फिलहाल जो रिकॉर्ड हो रहा है वो इसका इंटरनल माइक से रिकॉर्ड हो रहा है। तो अभी मैं इसको लगाने वाला हूँ और उसके बाद आप फर्क महसूस कीजिए। लेकिन उससे पहले इसका जो 3.5 mm जैक है, ये TRRS है, इसमें ये अडाप्टर लगाना पड़ेगा, तो ये बन जाएगा TRS microphone. तो इसका जो ये माइक है इसमें मैं अभी लगाने वाला हूँ, जो विंडशील्ड मिला था वो लगाने वाला हूँ। तो इसको ऐसे लगाते हैं, तो देखिए लग गया है। तो अभी मैं इस माइक को मेरे कॉलर पे लगाने वाला हूँ, लेकिन एक प्रॉब्लम हो गया, मेरा तो कॉलर है ही नहीं। तो ये जो कॉलर क्लिप है वो अभी काम नहीं आने वाला है। लेकिन इसमें एक नेक बैंड है, ये देखिए, ये है नेक बैंड। तो इससे क्या होता है, मैं इसको ऐसे लटका सकता हूँ मेरे गले पे, तो माइक ऐसे रहेगा। तो इस माइक में ये नेक बैंड भी मिलता है, ये एक अच्छा बात है। तो अभी इसका दूसरा पॉइंट मैं डालूंगा कैमरा पे।
तो अभी मैंने माइक लगा दिया है और अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं इस माइक से सुन रहे हैं, ahuja mic से सुन रहे हैं। अभी फ़िलहाल जो कैमरा है मुझसे 2 मीटर दूर है, फिर भी मेरा ऑडियो, मेरा आवाज़ बहुत ही क्लियर आ रहा है। लेकिन अभी अगर मैं इस माइक को निकाल देता हूँ तब मेरा वॉइस इतना क्लियर नहीं आएगा। तो अभी मैं कैमरा पर्सन को बोलता हूँ माइक को निकाल दे।
तो अभी ये जो आवाज़ है ये कैमरा का इंटरनल माइक से रिकॉर्ड हो रहा है और कैमरा मुझसे 2 मीटर दूर है, तो आवाज़ थोड़ा सा खराब आ रहा होगा, लेकिन ये माइक लगाने से बहुत ही अच्छा आएगा। तो मैं फिर से बोलता हूँ कैमरा पर्सन को लगाने के लिए। तो अभी
मैं बोल रहा हूँ और देखिए फ़र्क सुनिए, अभी कितना ज़्यादा फ़र्क है। मतलब इससे अभी प्रोफेशनली वॉइस रिकॉर्ड हो रहा है। तो ये था इंडोर पे एग्जाम्पल, आपको मैं आउटडोर में भी वॉइस सैम्पल आपको सुनाने वाला हूँ।
आप इस नेक बैंड को निकाल भी सकते हैं, ऐसे निकालते हैं, देखिए। तो अभी इसको आप कॉलर पे लगा सकते हैं। तो अभी आपने जो मेरा वॉइस सुना इस माइक से सुना और DSLR में वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, लेकिन ये वाला माइक आप स्मार्टफोन पे भी लगा सकते हैं। तो अभी मैं आपको वो भी दिखाने वाला हूँ। अभी नेक्स्ट क्लिप जो होगा वो स्मार्टफोन से रिकॉर्ड होगा।
तो अभी ये जो क्लिप रिकॉर्ड हो रहा है ये स्मार्टफोन से रिकॉर्ड हो रहा है और जो ऑडियो है वो भी स्मार्टफोन के इंटरनल माइक से रिकॉर्ड हो रहा है। तो अभी मैं लगाने वाला हूँ ahuja mic को।
तो अभी मैंने लगा दिया है ahuja mic को स्मार्टफोन पे। तो अभी जो रिकॉर्ड हो रहा है इस माइक से रिकॉर्ड हो रहा है। और अभी आप महसूस कीजिए पहला वाला ऑडियो और इस वाला ऑडियो में कितना डिफरेंस आ गया है। मतलब अभी प्रोफेशनली वॉइस ये रिकॉर्ड कर रहा है। तो ये एक अच्छा बात है, ये वाला माइक स्मार्टफोन पे भी काम करता है और DSLR में भी काम करता है। तो अभी मैं फिर से इसको निकालने वाला हूँ।
तो अभी मैंने निकाल लिया है, इस माइक को निकाल लिया है। तो अभी आप फिर से महसूस कीजिए डिफरेंस। अभी जो रिकॉर्ड हो रहा है स्मार्टफोन का इंटरनल माइक से रिकॉर्ड हो रहा है। आप इस माइक को ब्लॉगिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं। आपको ऐसा वाला बड़ा वाला माइक लगाने का जरूरत नहीं है। ऐसा वाला बड़ा माइक लगाने से लोगों का अटेंशन आपके ऊपर आता है। लेकिन अभी इसको निकाल लिया है मैंने, ये छोटा वाला जो माइक है ये किसी को दिखेगा नहीं। तो अभी देखिए मैंने इसको यहाँ पे लगाया है और वायर को मैंने ऐसे समेट लिया है, तो ऐसे ब्लॉगिंग कर सकते हैं, तो लोगों को इतना पता नहीं चलेगा। तो चलिए इसका एक सैंपल आपको दिखाता हूँ।
तो अभी मैं घर से बाहर हूँ और थोड़ा सा हवा भी चल रहा है। तो ये एक ब्लॉग का सैंपल है जो रिकॉर्ड हो रहा है ahuja mic से, कॉलर माइक से। तो आप फ़र्क महसूस कीजिएगा। अभी ये जो है कॉलर माइक से रिकॉर्ड हो रहा है और अभी मैं बोलते बोलते इस माइक को निकाल दूँगा।
तो अभी मैंने माइक को निकाल दिया है। अभी बहुत हवा चल रहा है और रिकॉर्डिंग हो रहा है इंटरनल माइक से, तो हवा का फड़फड़ आवाज़ आएगा। तो ये DSLR से रिकॉर्ड हो रहा है। अभी मैं आपको स्मार्टफोन से रिकॉर्ड करके भी दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले फिर से सुनिए DSLR में ahuja mic का आवाज़ कैसा आता है। अभी मैं माइक को लगाने वाला हूँ।
तो अभी मैंने माइक को लगा दिया है और आप फ़र्क महसूस कीजिए, अभी अच्छा रहा है। तो ये था एक ब्लॉग का सैंपल। तो अभी ये जो रिकॉर्ड हो रहा है ये स्मार्टफोन से रिकॉर्ड हो रहा है और माइक मैंने लगाया है ahuja वाला माइक। तो अभी ऑडियो में आप फ़र्क महसूस कीजिए। अभी मैं माइक को निकालने वाला हूँ।
अभी ये जो रिकॉर्ड हो रहा है ये इंटरनल माइक से रिकॉर्ड हो रहा है। तो अभी जो ऑडियो क्वालिटी है इस माइक से थोड़ा सा ख़राब होगा। तो अभी फिर से मैं माइक को लगाने वाला हूँ और आप फ़र्क महसूस कीजिए।
अभी जो रिकॉर्ड हो रहा है वो रिकॉर्ड हो रहा है इस कॉलर माइक से। तो आप इसको यूज़ करके मोबाइल से ब्लॉग भी शूट कर सकते हैं।
तो अभी आपको पता चल गया होगा कि इस माइक से कितना अच्छा वॉइस रिकॉर्ड होता है। एकदम प्रोफेशनल वाला वॉइस आपको मिल सकता है इस माइक से। तो अभी इसको ऑर्डर कीजिए। इसका बेस्ट बाय लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आप खरीद सकते हैं। इसका दाम है 819 रुपीज़। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो काम का लगा। तो आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी ही मिलेंगे एक दूसरे ऑनेस्ट रिव्यू के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।